नमस्कार दोस्तों, DIRECT SELLING INDIA में हम आप लोगों का एक बार फिर से नए प्रोडक्ट के साथ स्वागत करते हैं। आज हम आपको Swechha प्योर coffee के बारे में बताएंगे। coffee पीना सेहत के लिए काफ़ी लाभकारी माना गया है। coffee पीने से स्ट्रेस कम होता है। इसके साथ ही डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर और अन्य बीमारियों में भी फायदा मिलता है। वहीं आपको बता दें कि हर साल एक अक्टूबर को इंटरनेशनल coffee डे मनाया जाता है। चाय के दीवाने तो बहुत होते हैं, लेकिन coffee के शौकीन लोगों की संख्या भी कम नहीं है। coffee के प्रति दीवानगी पूरी दुनिया में देखी जाती है। कई लोगों की तो दिन की शुरुआत ही इस ड्रिंक के साथ होती है। साथ ही नाइट शिफ्ट और पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट्स को भी coffee की एक कप रात भर जागने में मदद करती है। इस ड्रिंक की महक ही लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए काफ़ी होती है। coffee नींद भगाने के साथ कई अनेक बीमारियों में भी लाभ पहुंचाता है। आज हम आपको coffee पीने के फायदे के बारे में बताने जा रहे हैं। नेशनल coffee एसोसिएशन के अनुसार coffee दुनिया में सबसे अधिक डिमांड की जाने वाली चीज़ों में से एक है। coffee पीने का इतिहास एक इथियोपियाई बकरी चराने वाले के साथ शुरू हुआ था, जिसने पहली बार coffee बीन्स के प्रभावों की खोज की थी। कल्दी नाम के चरवाहा ने जब अपनी बकरियों को चराने के लिए मैदान में गया तो देखा कि उसकी बकरियों ने किसी जंगली पौधे को चबा लिया है और इसके बाद वे जोर जोर से कूदने लगी। उसे लगा शायद बकरियों ने किसी नशीले पौधे को खा लिया है। तब पादरी ने फलियों को उबाला और इस ड्रिंक का सेवन किया, जिसके बाद उनमें शाम को एनर्जी आ गई, जो हर रोज सुस्त महसूस करते थे। पादरी के बाद बाकी साथियों सभी ने coffee बीन का ड्रिंक पीना शुरू कर दिया और फिर धीरे धीरे दुनिया भर के लोग इसे एनर्जी का स्रोत मानने लगे। Coffee बीन पॉलीफेनोल एक्टिविटी का एक पावर हाउस है। पॉलीफेनोल्स पौधों में पाए जाने वाले यौगिक होते हैं, जिनमें हाई एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी होती है, जो नुकसान पहुंचाने वाले मुक्त कणों का अंदर से मुकाबला कर सकते हैं। फ्री रेडिकल्स या कहें अस्थिर अणु डीएनए और प्रोटीन को नुकसान पहुंचा सकते हैं, लेकिन coffee में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट हमें इनसे बचाते हैं। अपने कुछ गुणों के जरिए coffee शरीर के दोषों के लिए फायदेमंद हो सकती है, लेकिन अगर इसका कम मात्रा या कहें कि मॉडरेट फॉर्म में सेवन किया जाए तब। जीवोत्तमा आयुर्वेद केंद्र के डॉक्टर शरद कुलकर्णी के अनुसार अगर आप कम मात्रा यानी आधा कप coffee पीते हैं तो इससे कोई हानि नहीं होगी, लेकिन अधिक मात्रा में आपके दोष बढ़ सकते हैं। एक coffee का कप आपको अल्जाइमर जैसी बीमारी से बचा सकता है। Coffee ब्लड प्रेशर को कम करने में मददगार होता है, आलस को भगाता है। coffee पीने से शरीर में स्फूर्ति आ जाती है, स्ट्रेस कम होता है। coffee का एक कप आपकी सारी टेंशन को दूर करता है। मोटापा कम करने में मददगार। coffee एक लोकप्रिय पेय पदार्थ है, जिसे उसकी खुशबू और स्वाद के लिए जाना जाता है। आमतौर पर ताजगी और स्फूर्ति पाने के लिए लोग इसका सेवन करते हैं।
रोजमर्रा के जीवन में बड़े शौक से पी जाने वाली coffee के फायदे और नुकसान दोनों की जानकारी होना भी जरूरी है। coffee को कॉफिया अरबिका नाम के पेड़ पर लगने वाले फल से तैयार किया जाता है। इस पेड़ पर लगने वाली फलियों coffee बीन्स को भूनकर और पीसकर coffee पाउडर बनता है। coffee की लोकप्रियता का पता इसी से लगाया जा सकता है कि वर्तमान में इसकी मांग इसके उत्पादन से भी ज़्यादा है। coffee का सेवन करने से शरीर को कई लाभ मिल सकते हैं। बस इस बात का ध्यान दें कि यहाँ बताई गई किसी भी समस्या का इलाज नहीं है। यह सिर्फ समस्या से बचाव और उसके प्रभाव को कुछ हद तक कम करने में सहायक हो सकती है। ऊर्जा और फुर्ती बढ़ाने में coffee मददगार हो सकती है। दरअसल coffee में मौजूद कैफीन को दिमाग और तंत्रिका प्रणाली की एक्टिविटी बढ़ाने के लिए जाना जाता है। सुबह के समय एक कप coffee का सेवन आपको दिन भर ऊर्जावान रखने के लिए काफ़ी है। साथ ही इसे पीने से बार बार भूख लगने की समस्या भी कम होती है। इसमें पाए जाने वाला कैफीन हंगर को कंट्रोल करता है। Swechha प्योर coffee को आप अपने नज़दीकी किसी भी RCM वंडर वर्ल्ड स्टोर से आसानी से खरीद सकते हैं। मिलते हैं अगली बार नए प्रोडक्ट की जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।